हेलो फ्रेंड, नमस्ते। तो आज बैग बनाएंगे बहुत ही सरल और आसान तरीके से। देखिए हमने ये अपने पार्ट बना लिए हैं। जितना हमारे पास कपड़ा था उतनी चौड़ाई के, और हमारा शॉपिंग वाला बैग था उतनी चौड़ाई से हमने कपड़े को निकाल के उनको अच्छे से अटैच कर लिया है shopping bag में। इसमें ना हमने फोम डाला है ना कट्टा डाला है, मतलब चावल की बोरी कुछ भी नहीं डाला है। इस तरह से बनाएंगे, ये एकदम मुलायम भी रहेगा। और हमने ये सारे पल्ट तैयार कर लिए हैं इस तरह से। और एक पल्ट बचा है वो हमारा चैन वाला है जिसमें हम चैन डालेंगे। तो चलिए अब चलते हैं मशीन की तरफ। तो देखिए अब चलते हैं मशीन की तरफ। तो देखो हमने नीचे से ज्वाइन करना शुरू किया है बराबर बराबर, और ऊपर हमें पूरे पार्ट तक नहीं ज्वाइन करना है। ये पतले वाले जो पार्ट बना के तैयार किए हैं इनको ऊपर तक नहीं ज्वाइन करना है, इन्हें थोड़ा सा नीचे तक रखेंगे। तो हमने पहले नीचे से ज्वाइन करा है। अब इस तरह से घुमा घुमा के फटाफट से सिलाई लगा देंगे। और सीधी सिलाई इसलिए लगाई है जिससे अंदर से फिनिशिंग रहेगी और बाहर से हम पाइपिंग लगा देंगे। देखिए यहाँ तक हमने सिलाई को उतार दिया है। ऐसे ही देखिए सीधी साइड करके दिखा रहे हैं, फिर से डबल सिलाई लगाएंगे जिससे हमारा मजबूत हो जाएगा अच्छे से। और ये हमारा चैन है, इस तरह से हम चैन रखेंगे। पहले एक सिलाई लगाएंगे उल्टी चैन रख के, फिर हम दूसरी सिलाई ऊपर से लगाएंगे इस तरह से। तो इस तरह से हमारा चैन वाले भी पार्ट तैयार हो गए हैं दोनों फटाफट से। देखिए अब इस पे हमने निशान लगा लिया है चौक से, तो बराबर बराबर से ऐसे रखेंगे, यहाँ से रख के फिर हम इस पे सिलाई लगाएंगे। ऊपर पकड़ने वाला साइड बचेगा और नीचे यहाँ से चैन लगाएंगे तो हमारा आराम से बंद हो जाएगा। और बहुत ही सुंदर ऐसे करके हम दोनों में निशान लगा लेंगे चौक से, इससे बराबर हो जाएगा हमारा इस तरह से। और इस तरह की पॉलीथीन हो ना फेंकें, अपने पास रख लें, ना तो हमें चावल की बोरी की डालने की ज़रूरत पड़ेगी, ना ही फोम लाना पड़ेगा। तो इस तरह से हमारा बैग बहुत अच्छे से बन जाएगा। आप कहीं बाहर जा रहे हैं, कहीं सफ़र में जा रहे हैं, उसके लिए इस तरह का बैग बना लें, बहुत ही अच्छा रहता है। तो इसमें भी हम ऐसे करके सिलाई लगाएंगे। अभी वीडियो में बने रहिए, बहुत सरल बहुत आसान तरीके से बताया है।
तो इसमें भी हम फटाफट सिलाई लगाते हैं। ऐसे ही जो हमारा एक पार्ट बचा है उसमें भी सिलाई लगा लेंगे। ये हमारा दूसरा पार्ट है, इसमें हम जो चैन वाला पार्ट है पहले उसको ज्वाइन कर लेंगे, इसके बाद बड़े वाले पार्ट में ज्वाइन करेंगे। यहाँ से पकड़ के और पूरे में हमें सिलाई लगा देना है। नीचे से ही पकड़ के लगाएंगे सिलाई। और सीधी सिलाई इसलिए लगा रहे हैं, इसमें हमें पाइपिंग लगानी है। पाइपिंग से हमारा बैग बहुत ही सुंदर लगने लगेगा। और बहुत कम समय में बताया है बैग बनाने का तरीका मैंने। बैग को हमने ज्वाइन करा है तो सब सीधा ही करके करा है, जिससे हमारा अंदर से बहुत ही फिनिशिंग लगे। अब देखिए हमने कुन्ना डाल लिया है, यहाँ पे भी हम सिलाई लगा लेंगे एक। अब ये जो हमारी पट्टी है, हमने कपड़ा नहीं लिया है, जो हमारी तनी होती है बैग में लगाने के लिए वो वाली पट्टी ली है हमने। वो इसलिए ली है क्योंकि इस कलर में वो खिलेगी खूब और एकदम बराबर रहती है। कपड़े में हमारे ऐंठन आ जाती है अगर सीधा कपड़ा ना हो। ये पट्टी बिल्कुल सीधी सीधी होती है, तो इसलिए हमने ये पट्टी लगाई है, बिल्कुल ऐंठेगी नहीं और एकदम बहुत ही अच्छी पाइपिंग रहेगी। तो फटाफट से हमने पहले सिंगल सिलाई लगा ली है, अब हम इसको डबल करेंगे। तो बहुत ही कम समय में बैग बन गई। देखिए हमने सिंगल <clears throat> डबल सिलाई भी लगा ली है चारों तरफ पूरे में। अब ऐसे करके दूसरी साइड भी लगा लेंगे। पहले सिंगल सिलाई लगा लेना है, उसके बाद हमें डबल करना है, थोड़ी मजबूत भी आ जाती है और हमारी पाइपिंग भी अच्छे से एकदम बराबर सी लगती है। जो बीच में कट लगाए हैं उसमें भी हम पाइपिंग ही लगाएंगे। फटाफट से दिखाते हैं फिर आगे। तो चलिए बैग बन के तैयार हो गई है। फ्रेंड हमारे चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। इस तरह से सरल और यूज़फुल वीडियो मिलती रहेंगी आप सबके लिए। तो बैग बनाने का तरीका हमारा थोड़ा सा भी पसंद आए तो हमारे चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें।